Hello friends, welcome to Papa construction. आज के इस वीडियो में हम लोग Ganga Expressway के बारे में डिटेल में जानेंगे। Ganga Expressway लगभग 1020 किलोमीटर लंबा एक्सेस कंट्रोल Expressway होगा, जिसे दो फेज में बनाया जाएगा। पहले फेज में Uttar Pradesh में मेरठ से Prayagraj तक लगभग 600 किलोमीटर लंबा Expressway का निर्माण किया जाएगा, जबकि सेकेंड फेज में इस Expressway को दोनों ओर एक्सटेंड किया जाएगा। पहली बार 2009 में ही Ganga Expressway का काम स्टार्ट हुआ था, लेकिन उस समय इन्वायरमेंटल इश्यूज के कारण इस प्रोजेक्ट को रोक दिया गया था। तो आज के वीडियो में हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे कि 2009 में Ganga Expressway का काम क्यों रोक दिया गया था और 2019 में जो Ganga Expressway को लॉन्च किया गया है, दोनों में क्या अंतर है। साथ ही Ganga Expressway का रूट और कंस्ट्रक्शन अपडेट भी आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो हम लोग शुरू से शुरू करते हैं। सबसे पहले 2007 में Uttar Pradesh गवर्नमेंट के द्वारा यमुना Expressway के तर्ज पर Ganga Expressway बनाने का निर्णय लिया गया और 2008 में यूपी की तत्कालीन मुख्यमंत्री मायावती के द्वारा उनके बावनवें जन्मदिन पर Ganga Expressway को लॉन्च किया गया। उस समय Ganga Expressway को ग्रेटर नोएडा से बलिया तक लगभग एक हज़ार सैंतालीस किलोमीटर लंबा आठ लेन का एक्सेस कंट्रोल Expressway बनाने का विचार था और Ganga Expressway बनाने का मकसद था Uttar Pradesh की ईस्टर्न एरिया को वेस्टर्न एरिया से हाई स्पीड कनेक्टिविटी प्रदान करना। और लगभग चालीस हज़ार करोड़ रुपए के बजट से 2009 में Ganga Expressway का काम स्टार्ट हो गया। उस समय ये Expressway गौतम बुद्ध नगर यानी कि ग्रेटर नोएडा से स्टार्ट होकर बुलंदशहर, बदायूं, शाहजहांपुर, फर्रुखाबाद, कन्नौज, कानपुर, उन्नाव, रायबरेली, प्रतापगढ़, इलाहाबाद, मिर्जापुर और बनारस होते हुए बलिया में एंड होती है। यमुना Expressway के तर्ज पर Ganga Expressway को भी जेपी ग्रुप के द्वारा डेवलप किया जा रहा था और 2009 में जोर शोर से इस प्रोजेक्ट का काम स्टार्ट हो गया था। लेकिन उस समय इस Expressway के विरोध में लगभग सभी राजनीतिक पार्टियां आ गई थी और इन सभी का तर्क था कि इस Expressway के थ्रू किसानों की ज़मीन छीन ली जाएगी। इसके अलावे कई सारे इन्वायरमेंटल एक्टिविस्ट ने इस Expressway के खिलाफ इलाहाबाद हाईकोर्ट में पिटीशन दे दिया। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने Uttar Pradesh गवर्नमेंट को सेंट्रल गवर्नमेंट से इन्वायरमेंटल इश्यूज को लेकर एनओसी लेने के बाद ही काम स्टार्ट करने के लिए कहा और सारे काम को रोक दिया गया। 2009 से लेकर 2019 तक इस Expressway में कोई प्रोग्रेस नहीं हुआ। फाइनली 2019 में Uttar Pradesh की योगी सरकार की कैबिनेट मीटिंग में इस प्रोजेक्ट को फिर से लॉन्च किया गया, लेकिन इस बार ग्रेटर नोएडा के बदले इस Expressway को मेरठ से स्टार्ट कर Prayagraj तक बनाने का निर्णय लिया गया। हालांकि सेकेंड फेज में मेरठ से एक्सटेंड करके इसे उत्तराखंड के बॉर्डर तक और इधर Prayagraj से एक्सटेंड करके इसे बलिया तक बनाने का निर्णय लिया गया।
वर्तमान में जो Ganga Expressway का निर्माण किया जा रहा है, ये सिक्स लेन का एक्सेस कंट्रोल Expressway होगा, जिसे भविष्य में आठ लेन तक एक्सटेंड किया जा सकता है। इस Expressway का अनुमानित बजट लगभग छत्तीस हजार करोड़ रुपए है। Uttar Pradesh का ये छठा Expressway होगा, जबकि कंप्लीट होने के बाद Ganga Expressway Uttar Pradesh का सबसे बड़ा Expressway होगा। Ganga Expressway Uttar Pradesh के बारह जिलों यानी कि मेरठ, हापुड़, बुलंदशहर, अमरोहा, संभल, बदायूं, शाहजहांपुर, हरदोई, उन्नाव, रायबरेली, प्रतापगढ़ और Prayagraj डिस्ट्रिक्ट होते हुए क्रॉस करेगी। Ganga Expressway मेरठ में एन एच फिफ्टी एट यानी कि गाजियाबाद मेरठ हाईवे से प्रपोज्ड रिंग रोड से स्टार्ट होगी और Prayagraj में एन एच टू बाईपास पर खेमंदपुर विलेज के पास एंड होगी। Ganga Expressway पर स्पीड लिमिट 120 किलोमीटर प्रति घंटा होगी। इस Expressway की चौड़ाई होगी 130 मीटर। साथ ही भीड़-भाड़ वाले एरिया में Expressway के दोनों तरफ सर्विस रोड का भी निर्माण किया जाएगा। यूपी ईडा यानी कि Uttar Pradesh expressway industrial development authority Ganga expressway का निर्माण कर रही है। 20 मार्च 2020 को Ganga Expressway का डीपीआर यानी कि डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट तैयार हो गया था और वर्तमान में Ganga Expressway के लिए जमीन अधिग्रहण का काम प्रोग्रेस में है। कई सारे जिलों में इसके लिए लैंड एक्विजिशन अभी हो रहा है। Uttar Pradesh के 2020 के बजट में 2000 करोड़ रुपए Ganga Expressway के लिए जारी किया गया है और Ganga Expressway का डेडलाइन 2024 है, यानी कि 2024 से पहले Ganga Expressway का First Phase कंप्लीट हो जाएगा। तो फिलहाल 2020 के बजट में Ganga Expressway के लिए 2000 करोड़ रुपए जारी किए गए हैं और वर्तमान में इस Expressway के लिए जमीन अधिग्रहण का काम प्रोग्रेस में है। इस Expressway से रिलेटेड आगे जो भी अपडेट आएगी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और दूसरों के साथ शेयर कीजिए। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। Thank you.